स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज हम NCERT class 9 Kshitij हिंदी के पाठ एक प्रेमचंद के द्वारा लिखी गई दो bailon ki katha के कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और अगला वीडियो आपको किस सब्जेक्ट का और कौन से चैप्टर का चाहिए ये भी हमें कमेंट में जरूर बता दें ताकि जितना जल्दी हो सके हम उस पर वीडियो बना सके। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न हैं और उसके उत्तर क्या होंगे। इसमें पहला प्रश्न है, हीरा और मोती में यदि गहरी मित्रता नहीं होती तो उनका क्या होता? दोनों कुछ तय नहीं कर पाते, दोनों आराम से घर नहीं पहुंच पाते, दोनों विरम, विषम परिस्थितियों से लड़ नहीं पाते, दोनों समय के अनुरूप चल नहीं पाते। इसका उत्तर है दोनों विषम परिस्थितियों से लड़ नहीं पाते। हीरा और मोती में यदि मित्रता नहीं होती तो वे दोनों विषम परिस्थितियों से लड़ नहीं पाते। अगला प्रश्न है, झूरी की पत्नी ने दोनों के माथे क्यों चूमे? वह उन्हें भगाना चाहती थी, वह उन दोनों को साथ देखना चाहती थी, उसे अपनी गलती का एहसास हो चुका था, उसे बैलों से बहुत स्नेह था। इसका उत्तर है उसे अपनी गलती का एहसास हो चुका था। झूरी की पत्नी ने दोनों के माथे इसलिए चूमे क्योंकि उन्हें अपनी गलती का एहसास हो चुका था। अगला प्रश्न है, गधे के कौन से गुण उसे ऋषि मुनियों की श्रेणी में खड़ा कर देते हैं? परिश्रम, सहन शक्ति, स्वाध्याय, त्याग। इसका उत्तर है सहन शक्ति। गधे का सहन शक्ति उसका गुण उसे ऋषि मुनियों की श्रेणी में खड़ा कर देता है। अगला प्रश्न है, पाठ में दीवार गिरना किसकी ओर संकेत करता है? मरने का, गुलामी के बंधन टूटने का, सहन शक्ति के टूटने का, त्याग की भावना का। इसका उत्तर है गुलामी के बंधन खुलने का। पाठ में दीवार गिरना गुलामी के बंधन के खुलने की ओर संकेत करता है। अगला प्रश्न है, हीरा और मोती द्वारा किस कार्य को किए जाने पर गांव की बाल सभा ने उन्हें अभिनंदन पत्र देने का निश्चय किया? उन्होंने डाकुओं को भगाया था, वे कसाई को मारकर झूरी के पास वापस लौट आए, उन्होंने चोरों को गांव से भगाया था, वे झूरी से बेहद स्नेह करते थे। इसका उत्तर है वे कसाई को मारकर झूरी के पास लौट आए थे। हीरा और मोती ने कसाई को मारकर वापस लौट आए थे, इसलिए गांव की बाल सभा ने उसे अभिनंदन पत्र देने का निश्चय किया। अगला प्रश्न है, इस पाठ में किन पात्रों के मध्य संबंध बहुत मजबूत थे? हीरा और झूरी के मध्य, मोती और झूरी के मध्य, हीरा और कसाई के मध्य, हीरा और मोती के मध्य। इसका उत्तर है हीरा और मोती के मध्य। इस पाठ, पाठ में हीरा और मोती के मध्य संबंध बहुत मजबूत थे। अगला प्रश्न है, बैल का जन्म लिया है तो मरने से कहाँ तक बचोगे? यह कथन किसने कहा? कांजी होस के चौकीदार का, झूरी का, गया का, झूरी की पत्नी का। इसका उत्तर है कांजी होस के चौकीदार का। बैल का जन्म लिया है तो मरने से कहाँ तक बचोगे? यह कथन कांजी होस के दीवार का, कांजी होस के चौकीदार का था।
अगला प्रश्न है, हम अपना धर्म क्यों छोड़ें? कथन में धर्म शब्द से क्या अभिप्राय है? रूढ़िवादियों को बनाए रखने से, अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से, धर्म विरोधी बातों को विरोध करने से, कमज़ोर का शोषण करने से। इसका उत्तर है अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से। हम अपना धर्म क्यों छोड़ें? इस कथन में धर्म का अभिप्राय अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से है। अगला प्रश्न है, लेखक के अनुसार हम किसी मनुष्य को निम्न स्तर का मूर्ख कहने के लिए गधे की संज्ञा क्यों देते हैं? रूढ़िवादियों को बनाए रखने से, अपने कर्तव्यों को पालन करने से, धर्म विरोधी बातों का विरोध करने से, कमज़ोर का शोषण करने से। इसका उत्तर है अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से। अगला प्रश्न है, झूरी की पत्नी दोनों बैलों से नाराज़ होकर उन्हें क्या कहने लगी? कोल्हू का बैल, नमक हराम, नकाम गधा, मूर्ख। इसका उत्तर है नमक हराम। झूरी की पत्नी दोनों बैलों से नाराज़ होकर उन्हें नरक, नक, नमक हराम कहने लगी। अगला प्रश्न है, बैल को गधे से थोड़ा कम सीधा क्यों समझा जाता है? उन, उसके नाकामी के कारण, उसके मूर्खतापूर्ण रवैये के कारण, उसके कभी कभार के अड़ियल रवैये के कारण, उसके मेहनती स्वभाव के कारण। इसका उत्तर है उसके कभी कभार के अड़ियल रवैये के कारण। बैल के कभी कभार के अड़ियल रवैये के कारण उसे बैल को गधे से थोड़ा कम सीधा समझा जाता है। अगला प्रश्न है, बच्चे का ताऊ मुहावरे का अर्थ है गधे का बड़े भाई, मूर्ख व्यक्ति, नमक हराम, कोल्हू का बैल। इसका उत्तर है मूर्ख व्यक्ति। बच्चे का ताऊ का मुहावरे का अर्थ मूर्ख व्यक्ति है। अगला प्रश्न है, पहली बार गया के घर से भागकर दोनों बैल कहाँ गए? कांजी होश में, झूरी के घर, मटर के खेत में, लड़की के घर पर। इसका उत्तर है झूरी के घर। पहली बार गया के घर से भागकर दोनों बैल झूरी के घर पहुँचे थे। अगला प्रश्न है, हीरा और मोती किस जाति के बैल थे? जर्सी, पछाई, अफगानी, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है पछाई। हीरा और मोती पछाई जाति के बैल थे। अगला प्रश्न है, शाम के समय भैरव की लड़कियाँ बैलों के लिए क्या लेकर आई? दो रोटियाँ, चावल के कुछ दाने, आलू की सब्ज़ी, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है दो रोटियाँ। शाम के समय भैरव की लड़कियाँ दो रोटियाँ बैलों के लिए लेकर आई। अगला प्रश्न है, औरत पर सींग चलाना मना है, कथन किसका है? मोती का, हीरा का, झूरी का, सांड का। इसका उत्तर है हीरा का। यह हीरा का कथन है, औरत पर सींग चलाना मना है। अगला प्रश्न है, पशुओं में कौन सा गुण मनुष्य के गुणों से ज़्यादा विकसित है? मन के भावों को समझना, मेहनत करके खाने का, अच्छे बुरे में भेद करना, स्नेह करने का। इसका उत्तर है मन के भावों को समझना। पशुओं में मन के भावों को समझने वाला गुण मनुष्य के गुणों से ज़्यादा विकसित है।
अगला प्रश्न, हीरा और मोती एक दूसरे के प्रति प्रेम कैसे प्रकट करते थे? एक दूसरे से लड़कर, एक दूसरे को चाटकर, एक दूसरे को देखकर, एक दूसरे के साथ चलकर। इसका उत्तर है एक दूसरे को चाट कर। हीरा और मोती एक दूसरे के प्रति अपने प्रेम को एक दूसरे को चाट करके प्रकट प्रकट करते थे। अगला प्रश्न है, किसके डर से नौकर ने बैलों के खाने में खली नहीं मिलाई? झूरी, गया, झूरी की पत्नी, कसाई। इसका उत्तर है झूरी की पत्नी। झूरी की पत्नी के डर से नौकर ने बैलों के खाने में खली नहीं मिलाई। अगला प्रश्न है, झूरी के साले का क्या नाम था? गया, भैरव, मजूर, हीरा। इसका उत्तर है गया। झूली झूरी के सारे का साले का नाम गया था। आपको वीडियो कैसा लगा है हमें कमेंट में जरूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।